हेलो my dear family, क्या हाल चाल है सबके। तो भाई welcome 3 यानी कि welcome To The Jungle का Official Announcement हो गया है। मैं दो दिन से बहुत ज्यादा बीमार था इसलिए वीडियो डिले हुआ, उसके लिए सॉरी। तो भाई welcome To The Jungle जैसे नाम इसका बहुत ही लंबा है, इसकी कास्ट का लिस्ट भी बहुत ही लंबा है। तो भाई वीडियो बहुत ही यूनिक है, सबको एक ही फ्रेम के अंदर खड़ा कर दिया है और शुरू कर दी है बक शुरू कर दिया है गाना और मस्ती। तीन मिनट इक्कीस सेकंड के आसपास का वीडियो है, लेकिन अटेंशन खींच के रखा है वीडियो ने, ये तो कहना पड़ेगा। सबसे पहली बात, मुझे इस फिल्म में कोई बहुत ही इंपॉर्टेंट कहानी हो ऐसी कोई उम्मीद नहीं है। इस वीडियो ने यह तो क्लियर कर दिया है कि आपको दिमाग बंद रख के थिएटर में आना है, तभी आपको टिकट मिलेगी। Because I think इस फिल्म का सबसे स्ट्रॉन्ग पॉइंट उसकी कहानी नहीं होगी, एक्टर्स के परफॉर्मेंसेस और कॉमिक टाइमिंग इस फिल्म को ड्राइव करेंगे। इस वीडियो के अंदर भाई चौबीस एक्टर्स है, सॉरी पच्चीस एक्टर्स है, चौबीस का फेस दिख रहा है, एक एक्टर जो है वो उल्टा खड़ा है, पीठ दिखा के खड़ा है, यानी कि एक सरप्राइज अभी भी बाकी है कि भाई साहब ये कौन होंगे। अगर आप हमारे jasstag CINEMA चैनल के अपडेट्स वाले वीडियोस देखते होंगे तो आपको पता ही है कि आए दिन ये खबर आती थी कि भाई इस एक्टर ने welcome 3 की कास्ट को ज्वाइन किया है, वो एक्टर भी welcome 3 में दिखाई देगा। तो भाई कंफ्यूजन बहुत था कि कौन है कौन नहीं है। फाइनली जब ये वीडियो आया तो मुझे लगा कि सारे कंफ्यूजन अब दूर हो जाएंगे, लेकिन नहीं, एक पत्ता इन्होंने अभी भी नहीं खोला है। अब ये एक एक्टर जो है जिसका फेस नहीं दिखाया गया है वो कौन हो सकता है, ये आप सोच के कमेंट करके बताना। ये अनाउंसमेंट वाला वीडियो तो इंटरेस्टिंग था, अच्छा लगा मतलब, लेकिन फिल्म किस बारे में होगी इसका कोई हिंट अभी तक नहीं दिया गया है। लेकिन इतनी बड़ी कास्ट है और सबके सब एक्टर्स कॉमेडी की दुनिया में झंडे गाड़ के बैठे हैं, मतलब कि ये फिल्म रोलर कोस्टर राइड जैसी होगी, ऐसी उम्मीद है। साथ में डर यह भी है कि इतने सारे एक्टर्स को साथ मिलाने के चक्कर में <clears throat> कहीं रायता ना फैल जाए। अब ध्यान से देखो इस वीडियो को, इन लोगों ने टीवी और फेमस कॉमेडी फिल्म्स के सभी जाने माने चेहरों को कास्ट कर लिया है, जैसे कि कपिल शर्मा शो से कृष्णा और किकू भाई। बाकी बॉलीवुड की फेमस कॉमेडी फिल्म्स जैसे कि धमाल, ढोल, आवारा पागल दीवाना, हेरा फेरी, गोलमाल, इन सब में से ज्यादातर लीडिंग एक्टर्स को इन लोगों ने कास्ट कर लिया है। और कहा जा रहा है कि इस फिल्म के साथ मेकर्स बॉलीवुड की सबसे बड़ी कॉमेडी फिल्म बनाना चाहते हैं। Let's see, trailer आने के बाद पता चलेगा कि फिल्म एग्जैक्टली किस बारे में होगी। वैसे इस फिल्म के अंदर मटक मटक रवीना टंडन और अक्षय कुमार उन्नीस साल के बाद किसी फिल्म में साथ में दिखाई देंगे। मतलब जब से उनका ब्रेकअप हुआ था तब से लेके पहली बार किसी फिल्म में साथ में दिखाई देंगे। पुराने चावल पुरानी खिचड़ी, खैर आप तो सब जानते ही, हम आगे बढ़ते हैं। हाँ, इस फिल्म के अंदर नए नए एक्टर्स को देखकर भाई मजा आया सच में, लेकिन नाना पाटेकर और अनिल कपूर की कमी तो फील होती है भाई। पता है एक हकीकत क्या है, जब भी welcome movie का वो थीम म्यूजिक बजता है ना, सबसे पहले किसी को भी हीरो हीरोइन की याद नहीं आती है, चाहे वो अक्षय कुमार हो चाहे वो जॉन अब्राहम हो, नहीं, सबसे पहले याद आती है उदय भाई और मजनू भाई की, चाहे आप किसी को भी पूछ लो। ये दोनों किरदार welcome franchise की धड़कन है। अब ये दोनों इस फिल्म के अंदर नहीं है तो पता नहीं वो जो कमी है वो ये सारे एक्टर्स मिलकर भी पूरी कर पाएंगे या नहीं। लास्ट बट not least एक छोटा सा अनाउंसमेंट, अगर आपको मेरे फिल्म्स के बिहाइंड the scenes देखने हैं तो उसको आप मेरे इंस्टाग्राम पर देख सकते हैं। अगर आपने अभी तक मुझे इंस्टाग्राम पर फॉलो नहीं किया है, क्या कर रहे हो यार, प्लीज प्लीज आ जाओ, लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। इंतजार रहेगा टीजर और ट्रेलर का। अब आप बताओ कि आपको कैसा लगा ये अनाउंसमेंट वाला वीडियो। ऐसे इंफॉर्मेटिव वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। See you soon in next video, bye, take care and जय हिंद।